Hello everyone, my name is Jaya Ghosh and once again welcome to my channel. Hope you all are doing good. सबके हालचाल बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बिल्कुल फ्रेश न्यू टॉपिक, जैसा कि आपको देख के समझ में आ रहा है। जी हाँ, क्लास 9 चैप्टर 2 पॉलिनोमियल और उसका जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि ये टॉपिक आपका आगे भी काम आने वाला है। सो विदाउट डिले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम आप लोग आए हो इस चैनल पे, तो don't forget to subscribe this channel, ताकि आपको जो नए वीडियो हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि जीरोस ऑफ ए पॉलिनोमियल क्या होता है। अगर कोई पॉलिनोमियल आपका px है, अगर मैंने वर्ड यूज किया है पॉलिनोमियल तो it means कि उसमें वेरिएबल होगा ही होगा, ठीक है। कोई पॉलिनोमियल px है, px is the polynomial 3x plus 1, ठीक है, ये पॉलिनोमियल ठीक है। और ये कौन सा पॉलिनोमियल होगा? ये आपका लीनियर पॉलिनोमियल होगा, ठीक है, लीनियर पॉलिनोमियल है ये। इसकी डिग्री क्या होती है? लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री 1 होती है। 1 क्यों होती है? क्योंकि x की जो पावर होता है, x का जो एक्सपोनेंट है वो आपका 1 होता है, तो इसीलिए लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री आपकी 1 होती है। ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है। अब देखो कि इस पॉलिनोमियल का जीरो कैसे निकालते हैं। आपको कोई भी पॉलिनोमियल गिवन होता है ना, सबसे पहले उस पॉलिनोमियल को जीरो के बराबर कर दो, तो px is equal to 0। अब px की वैल्यू क्या थी? 3x plus 1 थी, is equal to 0। अब इसके बाद वेरिएबल टर्म को एक तरफ कर दो और कांस्टेंट टर्म को एक तरफ कर देना, इक्वल के दूसरी तरफ कर दो। कैसे करोगे? बाय ट्रांसपोजिशन, ठीक है, इतना तो पढ़ा हुआ है। अब x की वैल्यू क्या हो जाएगी? x is equal to -1/3। सो यहाँ पे जो x की वैल्यू आई है ना -1/3, यही है आपका जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल। अब एक बार चेक करते हैं x is equal to -1/3 के लिए हमारा पॉलिनोमियल जीरो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो क्या करोगे? P -1/3 is equal to 3 into -1/3 plus 1। हमने x की जगह पे -1/3 पुट कर दिया है, तो 3 से 3 कैंसिल आउट हो गया, क्या आया यहाँ पे? -1 प्लस 1। अब कितना आ गया? 0। It means कि -1/3 is our zero of a polynomial, ठीक है। ये समझ में आया कि जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल क्या होता है? अगर x की किसी भी वैल्यू के लिए, let's say एक वैल्यू हमने ले ली x की अल्फा, अगर हमने पॉलिनोमियल में x की जगह पे अल्फा पुट कर दिया और हमारा जो पूरा पॉलिनोमियल है वो जीरो हो गया, it means कि alpha is our zero of a polynomial. By definition भी देख लो एक बार, let px be a polynomial if p alpha is equal to 0। जैसे कभी बताया ना कि अगर x की किसी भी वैल्यू के लिए यहाँ पे x is equal to alpha suppose किया गया है, if p alpha is equal to 0 then we say that alpha is a zero of a polynomial px। So ये था आपका बाय डेफिनेशन और मैंने ये एग्जाम्पल से भी आपको बता दिया है। अब एक और एग्जाम्पल देखते हैं, py is equal to 5y minus 15। ये हमारा पॉलिनोमियल है इन वेरिएबल y, one variable का पॉलिनोमियल है and it is also linear polynomial. Linear क्यों है? क्योंकि y की जो हाईएस्ट पावर है वो हमारी 1 है और अभी हमने ये सीखा है कि जितनी पावर होती है उतने ही जीरोस निकलते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, पॉलिनोमियल को सबसे पहले जीरो के इक्विवेलेंट कर दो, जीरो के इक्वल कर दो। Py की वैल्यू क्या है? 5y minus 15 is equal to 0।
5y is equal to 15, transposition करवाया। Again 5 is equal to 15 upon 5, cancel out हो जाएगा, 5 3 15, तो आंसर क्या आया, 3 आया। ठीक है, तो y की वैल्यू क्या मिल गई, 3 मिल गई। अब चेक करते हैं कि y is equal to 3 is a zero of a polynomial और नॉट। उसको कैसे करेंगे, जो हमें पॉलिनोमियल दिया हुआ था 5y minus 15, अब इसके लिए p3 की वैल्यू निकालो, y की वैल्यू 3 आई है ना, तो p bracket में 3, 5 इंटू 3 माइनस 15 कितना हो जाएगा, 15 माइनस 15 0। It means कि हमारी p for 3 के लिए हमारा पॉलिनोमियल की वैल्यू 0 आ रही है। It means it is our zero of a polynomial. ठीक है, 3 is our zero of a polynomial. Okay, अब एक और एग्जाम्पल करते हैं। Check whether -2 and 2 are zeros of the polynomial x plus 2। देखो आपके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि एक तो आपको बोलेंगे कि जीरोस फाइंड आउट करो, जैसे कि अभी हम लोग ने किया था फॉर एग्जाम्पल 1 and 2, कि हमें पॉलिनोमियल दिया हुआ है और हमें उसका जीरोस फाइंड आउट करना है। ठीक है, और एक आता है कि आपको ऑलरेडी जीरोस दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है -2 and 2, उसके जीरोस दिए हुए हैं, हमें ये चेक करना है कि ये जीरो सही है या नहीं सही है। ठीक है, तो आप कैसे करते हैं, px is equal to x plus 2, ये हमें पॉलिनोमियल गिवन है। अब एक बार p minus 2 रख के देख लो, x की जगह पे -2 पुट करो, क्या आएगा, -2 plus 2 is equal to 0। It means -2 is a zero of a polynomial. क्यों? क्योंकि -2 के लिए एक्सप्रेशन जो है वो हमारा जीरो हो जा रहा है। ठीक है, so it is a zero of a polynomial. Again एक बार p2 रख के देखो क्या आएगा, 2 x की जगह पे 2 plus 2 is equal to 4, 4 is not equal to 0। तो हमें यहाँ से क्या मिला, 2 is not a zero of a polynomial. क्यों zero of ए पॉलिनोमियल नहीं है? क्योंकि 2 के लिए हमारा एक्सप्रेशन जो है वो जीरो नहीं हो रहा है। So -2 is a zero of a polynomial but 2 is not a zero of a polynomial. ठीक है, होप ये आपको समझ में आया होगा कि हम लोग कैसे करके चेक करते हैं। सिंपल है, जो वैल्यूज आपको दी हुई है उनको एक्सप्रेशन में पुट कर दो और देख लो कि वो एक्सप्रेशन की जो वैल्यू है वो जीरो हो रही है या नहीं हो रही है। एक और लास्ट करते हैं, verify whether 2 and 0 are zeros of the polynomial x square minus 2x। Same procedure करेंगे, px is equal to x square minus 2x। ठीक है, अब p2 के लिए निकाल दो वैल्यू एक्सप्रेशन की, कितना होगा, 2 का स्क्वायर माइनस 2 इंटू 2, कितना है यहाँ से, 2 का स्क्वायर 4, 2 इंटू 2 4, आंसर कितना आ गया, 0 आ गया। It means कि 2 जो है वो जीरो ऑफ ए पॉलिनोमियल है और ये हमने वेरीफाई कर लिया। ठीक है, अब एक बार वेरीफाई करो p0 के लिए, x square means 0 का square minus 2 into x, 2 into 0 Is equal to 0 minus 2 into 0, 0 होता है, कितना हो गया 0। तो हमने यहाँ पे वेरीफाई कर लिया कि 2 और 0 इन दोनों वैल्यूज के लिए जो एक्सप्रेशन है x² minus 2x वो सेटिस्फाई हो गया और ये इसके जीरोस हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपका जो कॉन्सेप्ट है जीरोस ऑफ ए पॉलिनोमियल, इसको आप जीरो पॉलिनोमियल से कंफ्यूज मत करना। Zero polynomial is different thing, zeros of a polynomial is different thing. यहाँ पे ये देखो कि जीरो पॉलिनोमियल क्या होता है, px is equal to 0 x to the power 5। अगर किसी पॉलिनोमियल में लीडिंग कोफिशिएंट आपका जीरो है, ठीक है, लीडिंग कोफिशिएंट आपका जीरो है तो उसको हम लोग बोलते हैं जीरो पॉलिनोमियल। और जीरोस ऑफ ए पॉलिनोमियल क्या होता है कि अगर हमें कोई पॉलिनोमियल गिवन है लाइक this 5x plus 5 और हमें यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है, इसको हम लोग बोलते हैं zeros of a polynomial. These are two different thing. अब यहाँ पे जीरोस ऑफ ए पॉलिनोमियल क्या आएगा, इस पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल कर लो, 5x plus 5 is equal to 0, 5x is equal to minus 5, x is equal to minus 5 upon 5 is equal to minus 1। ठीक है, तो ये है आपका जीरोस ऑफ ए पॉलिनोमियल। दोनों अलग अलग चीजें होती हैं, दोनों के साथ बिल्कुल भी कंफ्यूज मत करना। ये कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन आपका एग्जामिनर आपसे लैब मैनुअल जो होती है ना आपकी वाइवा वोसी, उसमें पूछ सकते हैं कि what is the difference between zero polynomial and zeros of a polynomial. ठीक है, होप ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। काफी इजी कॉन्सेप्ट है ये, और अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान से करोगे ना तो अपने मार्क्स इजीली सिक्योर कर सकते हो। इस कॉन्सेप्ट पे अगर कोई भी क्वेश्चन आया होगा तो उसमें गलती मत करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye.